सो एलो गाईज आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि आप किंग की सूपर मैन किक कैसे मारेंगे इस किक से किंग सामने वाले प्लेयर की 50% से ज़्यादा पावर एक ही बार में एब्सॉर्ब कर लेता है बहुत कम लोग इस किक के बारे में जानते हैं वीडियो को कम्प्लीट देखें आप ये किक मारना सीख जाएंगे बहुत ही पावरफुल किक है जर आप वीडियो को ध्यान से देखेगा तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम प्रैक्टिस मौड यहां से सिलेक्ट कर लेते हैं प्रैक्टिस मौड में हम यहां पर किंग की यह सूपरमैन की कमार न सीखेंगे तो इसके लिए सबसे पहले हम यहां पर किंग सिलेक्ट कर लेते हैं यह हमने किंग सिलेक्ट कर लिया चाले तो आप second player भी king select कर सकते है कोई और भी select कर सकते है वो आपकी मरजी है तो अब हम start करते है तो देखे सबसे पहले में करना क्या है सबसे पहले में देखे ये करना है यहाँ पे आप देख रहे हैं जो handle का button है हमारे left side पे जो handle का button होता है उपर नीचे है आगे पीछे करने वाला इस button में आपको नीचे वाला button दो बार दबाना है इस तरीके से जैसे अभी काम कर रहा है दो बार दबाना है और भोती speed से दो बार दबाना है तब ये नीचे हो पायेगा भोती speed से देखे ने दो बार tap करना है बहुत ही speed से ये आप सीख गे इतना अब second step की तरफ चलते second step में आपको cross button दबा कर रखना है जो kick मारने वाला cross button है kick मारने वाले दो button है एक तो circle button है और एक cross button है हमारे पास दो है तो आपको cross button इन में से दबा कर रखना है और circle button दबा देना है तो ये इस तरह की किक मारता है लेकिन अगर हम handle का use करते हैं जो हमने first step सीखा था उसमें हमने क्या किया था दो बार नीचे जाने वाला button दबाया था handle का इस तरह के से तो आपको दो बार tap करना बड़ी speed से है लेकिन जब आप पहली बार टैप करते हैं उसके दूसरी बार जब आप टैप करें बटन को तो तुरंट cross button के साथ circle button दबा देंगे cross button तो आप permanently दबा कर ही रखेंगे तो आपको करना क्या है देखें पहले देख लेते हैं कैसे लगने वाली है यह अब मैं आपको मार कर दिखाता हूँ कि कैसे मार कर दिखाता हूँ यह यह थी हमारी superman kick जो अभी लगी है यह देखें यह बहुत ही high power में लगती है एक बार दुबारे देखें यह 50% से ज़्यादा power absorb कर लेती है तो क्या करना है जाने वाला button दबाना है नीचे बैटने वाला बहुत ही speed से दबाना है दो बार tap करना है और cross button permanently दबा कर रखना है और circle button दबा देना है जब दूसरी बार handle का button दबता है दबाना तो दो बार ही है बहुत ही speed से यह देखिए I hope आप सीख गए होंगे इसे मारने की एक दूसरी trick भी है आप handle का उपर जाने वाला button भी दबा सकते है jump वाला दो बार speed से दो बार speed से और जब पहली बार दबाते हैं तब तो कुछ नहीं करना है जब second बार दबाते हैं सेम वही circle वाला button तुरन दबा देना है और cross बटन तो permanently दबा करें रखना है यह देखिए इस तरह से भी हमार सकता है उपर जाने वाले button से भी हमार देता है यह देखिए यह दो तरीके आप नीचे जाने वाले से मार कर दिखाता हूं मैं नीचे बैठने वाले से यह देखिए सेम किक मारता है सूपर मैन किक थी अगर आप यह किक मार ना सीख गए हो तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे कुछ और सीखना हो तो मुझे कमेंट में बताए ठैंक यू फॉर वचिंग दा वीडियो सीव मैं नेक्स्ट वीडियो तिल दै की प्लेंग टेकन 3 और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें